ओके हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? मैं हूं वीसी और आप देख रहे हैं born to invest YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले जो हमारा नेक्स्ट वीक है उसमें कौन कौन से स्टॉक swing trading के लिए होंगे, कौन से स्टॉक बाइंग के लिए होंगे, कौन से स्टॉक सेलिंग के लिए होंगे। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते। और जो बाजू में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए, जिसको आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो अब हम आ चुके हैं चार्ट पे। इधर हम देखेंगे कौन कौन से ऐसे स्टॉक है जो नेक्स्ट वीक आप swing trading के लिए लेके जा सकते हो। तो जो हमारा पहला स्टॉक है वो है अंबुजा सीमेंट। अभी इसको मैंने क्यों लिया, तो आप देख रहे हो ये फोर आवर्स का चार्ट है, तो उसमें ये कंसोलिडेट कर रहा है। देखो इधर से ये अपर गया, रेजिस्टेंस लेके नीचे आया, फिर से वही सपोर्ट के पास से अपर गया, ऊपर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और नीचे सपोर्ट फेस कर रहा है, मतलब एक रेंज में ये फंस चुका है। तो अभी ये जब भी रेंज का ब्रेकआउट होगा तभी हम इसमें बाय साइड एंट्री लेंगे। सो जो ये अपर लाइन है, ये जो रेड कलर के कैंडल का हाई है, वहाँ मैंने अपर लाइन ड्रॉ की हुई है, मतलब एक रेंज रेक्टेंगल ड्रॉ किया हुआ है। तो उसको जब ये प्रॉपर ब्रेकआउट करके अपर निकल जाए तब आप इसको बाइंग साइड लेके जा सकते हो, लेकिन ब्रेकआउट प्रॉपर होना चाहिए। तो जो हमारा अंबुजा सीमेंट है वो क्या है कि एक रेंज में फंस चुका है, इसीलिए मैं इसको लेके जा रहा हूँ। जब इस रेंज का प्रॉपर ब्रेकआउट हो जाएगा तब आप इसमें एंट्री ले सकते हो। तो जो हमारा पहला स्टॉक था अंबुजा सीमेंट, उस पर आप बाइंग साइड अपनी नज़र बनाए रखिए। अभी हम जो हमारा दूसरा स्टॉक है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो जो हमारा दूसरा स्टॉक है वो है L and T, Larsen and Toubro. अभी इसको मैंने क्यों लिया, तो अभी आप देख रहे हो तो इसमें एक असेंडिंग ट्रायंगल जैसी पैटर्न बनती हुई दिख रही है। देखो ये इधर से अपर गया, बाद में नीचे आया, फिर से अपर गया, वही रेजिस्टेंस के आसपास से नीचे आए, फिर ये अपनी सपोर्ट लाइन पे है, मतलब राइजिंग सपोर्ट लाइन पे। अभी ये ऊपर जाके इसका ब्रेकआउट कर देता है तब आप इसमें एंट्री लोगे, अगर नहीं करता है तो वेट कीजिए, जब ये प्रॉपर हॉरिजॉन्टल लाइन है उसका ब्रेकआउट हो जाए तब आप अपनी इसमें एंट्री बना सकते हो। लेकिन ये प्रॉपर आपका जो ट्रायंगल है इसका ब्रेकआउट हो जाना चाहिए। तो जो हमारा लार्सन एंड टुब्रो है, मोस्टली हम पहले बाइंग साइड प्रीफर करेंगे। अगर ये बाइंग साइड प्रॉपर ये जो थाउजेंड का लेवल है इसका प्रॉपर ब्रेकआउट करके ये अपर निकल जाता है तब आप अपनी इसमें बाइंग साइड एंट्री बनाओगे। इसमें आप सेल साइड भी एंट्री ले सकते हो। देखो ये इसकी क्या है कि ट्रेंड लाइन है, इधर से मैंने ड्रॉ किया, दूसरा पॉइंट ये लिया, तो ये देखो इधर एक सपोर्ट लिया, हाल फिलहाल उसके पास ये। अगर इन फ्यूचर ये इसका प्रॉपर डाउन साइड ब्रेकआउट कर देता है तब आप इसमें सेलिंग साइड के लिए भी जा सकते हो, लेकिन इसके चांस अभी थोड़े कम दिख रहे हैं। सो पहले आप बाइंग साइड प्रीफर कीजिए। अगर मार्केट क्या है कि डाउन साइड आता है और ये स्टॉक प्रॉपर ये जो अपना ट्रेंड लाइन है इसका ब्रेकआउट कर देता है तभी आप इसमें सेलिंग साइड जा सकते हो। तो जो हमारा दूसरा स्टॉक था एल एन टी, वो आपको दोनों साइड एंट्री दे सकता है, लेकिन क्या है कि सबसे ज़्यादा हम बाइंग साइड प्रीफर करेंगे। अगर मार्केट भी गिरता है और ये स्टॉक अपनी ट्रेंड लाइन को भी ब्रेक करके नीचे आता है तब हम सेलिंग साइड इसमें सोचेंगे।
और दोस्तों अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते। अभी हम देख लेते हैं जो हमारा नेक्स्ट वाला स्टॉक है वो कौन सा है। तो जो हमारा इसके बाद का स्टॉक है वो है आपका हैवल्स। अभी हैवल्स को मैंने क्यों लिया, तो आप देख रहे हो एक अच्छी सी अपसाइड, बाद में थोड़ा रिट्रेसमेंट, फिर से अभी अपसाइड दिया और बाद में क्या किया इसने कि एक रेंज बाउंड हो गया, मतलब एक रेंज में फंस गया है। आप देखिए ऊपर की साइड ये लेवल से नीचे आ रहा है, नीचे की साइड से ये लेवल से ऊपर जा रहा है, तो अभी ये एक रेंज में फंस चुका है। हॉरिजॉन्टल एक चैनल बना दिए। तो इस चैनल का जब प्रॉपर ब्रेकआउट हो जाए तब हम इसमें बाई साइड एंट्री लेंगे, लेकिन प्रॉपर ब्रेकआउट होने के बाद ऐसा नहीं है कि इसके ऊपर जैसे ही निकल गया हम बाइंग साइड के लिए चले गए, ऐसा नहीं होता। आपको देखना पड़ता है कि वो ब्रेकआउट करने के बाद वो क्या कर रहा है, प्रॉपर ब्रेकआउट है या नहीं। अगर आपको ऐसा नहीं लग रहा कि प्रॉपर ब्रेकआउट नहीं है तो आपको इसमें एंट्री लेने की कोई जल्दबाजी नहीं है। जब आपका स्टॉक प्रॉपर ब्रेकआउट दे बाद में आपको एंट्री लेनी है। तो जो हमारा हैवल्स है उस पर आप नज़र बनाए रखो, जब ये रेंज का प्रॉपर ब्रेकआउट हो जाए बाद में आप एंट्री ले सकते हो। अभी इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते। अभी इसके बाद का और आखिरी जो हमारा स्टॉक है वो है आपका भारती एयरटेल। अभी इसको मैंने क्यों लिया, तो आप नॉर्मली देख रहे हो कि एक ट्रायंगल जैसा शेप बनता हुआ इसमें दिख रहा है। नीचे की साइड से देखो ये सपोर्ट है, इधर से सपोर्ट लेके फिर से ऊपर गया, ऊपर की साइड आपको एक रेजिस्टेंस लाइन मिल रही है। जो रेजिस्टेंस लाइन का हाल फिलहाल छोटा सा ब्रेकआउट हो गया, मतलब नॉर्मल ब्रेकआउट हो गया, लेकिन आपको इसको वॉच करना पड़ेगा कि ये ब्रेकआउट प्रॉपर है या नहीं। एक बार आपको कंफर्म हो जाए कि नहीं चलो ये ब्रेकआउट प्रॉपर है, बाद में आप एंट्री ले सकते हो। तो इसके लिए क्या है कि पहले तो आपको देखना पड़ेगा कि यह क्या ये मूवमेंट कर रहा है। अगर यह प्रॉपर मूवमेंट कर रहा है तब आप इसे प्रॉपर ब्रेकआउट मान सकते हो अपर की साइड। और अगर क्या है कि इधर ये फिर से नीचे आने लगे और क्या करता है एक साइडवे हो जाए तो क्या है कि आप इसे फेक ब्रेकआउट मान सकते हो। ये एक नॉर्मल सी चीज़ है प्रॉपर ब्रेकआउट पहचानने की। तो आप इधर देखो अगर एक अच्छा मूवमेंट आता है इसमें तब आप इसमें प्रॉपर ब्रेकआउट मान सकते हो। या तो क्या कीजिए ये जो लेवल है इसका ब्रेकआउट होने दीजिए, क्योंकि ये जब मूवमेंट के साथ अपर जाएगा तभी इसका ब्रेकआउट होगा। तो इस पर नज़र बनाए रखिए आप, प्रॉपर इसमें आपको ब्रेकआउट मिले तभी आपको इसमें एंट्री लेनी है। तो जो हमारा लास्ट एंड आखिरी स्टॉक था वो भारती एयरटेल था। हमने चार स्टॉक इसमें देखे, एक बार हम देख लेते हैं कौन से वो स्टॉक था। तो पहला जो हमारा स्टॉक था वो था हमारा अंबुजा सीमेंट, बाद में एल एन टी देखा, उसके बाद हमने हैवल्स देखा और आखिरी में हमने भारती एयरटेल देखा। चारों स्टॉक हम बाइंग साइड के लिए लेके जा रहे हैं, only L N T buying and selling दोनों साइड के लिए। लेकिन वहां पे भी देखो आपके प्रॉपर आपका मार्केट भी डाउन आना चाहिए और ये स्टॉक प्रॉपर आपका ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट करके नीचे जाए तब भी आपको इसमें एंट्री लेनी है। और दोस्तों मैं सभी वीडियो में कहता हूँ और इसमें भी बोलूँगा कि अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा तो एंट्री मत लीजिए।
इधर कोई एनालिसिस शेयर की जा रही है तो उसको देखिए, समझिए। अगर आपको प्रॉपर रिस्क रिवॉर्ड्स के साथ वो एंट्री मिल रही है तभी आपको एंट्री लेनी होती है। इन सिंपल मैं कहना ये चाहता हूँ, आप किसी को ब्लाइंडली फॉलो मत कीजिए, आप मेरे को भी ब्लाइंडली फॉलो मत कीजिए। एक बार आपको कुछ समझ में आ जाए बाद में अपने हिसाब से ट्रेड लीजिए। और दोस्तों ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। आप लाइक कमेंट करोगे तभी तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और इसे वीडियो आगे लेके आएंगे। सो प्लीज यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, गुड बाय, जय हिंद।